हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं डेली करंट अफेयर 19 मई 2022 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और साथ ही साथ हम सभी क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे जो कि हमारे एग्जाम रिलेटेड इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे वीडियो। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया जाता है? तो परिवार दिवस की अगर बात आती है, परिवार दिवस, परिवार जो होता है ये समाज की सबसे छोटी इकाई है। समाज की सबसे छोटी इकाई अगर कोई है तो वो क्या है? परिवार। और परिवार अगर देखा जाए तो हमारा एक संयुक्त परिवार होता है और एक एकल परिवार होता है। पहले जो ज्वाइंट फैमिलीज रहती थी जिसमें दादा दादी, चाचा चाची, ताऊ ताई वगैरह ये सभी रहते थे, तो वो ज्वाइंट फैमिली हुआ करती थी। लेकिन अब जैसे जैसे नगरीकरण हो रहा है और शहरीकरण हो रहा है, उस कारण जो परिवार हो रहे हैं वो संयुक्त परिवार से एकल परिवार में बदलते जा रहे हैं, और उसी के लिए अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया गया है, और ये मनाया गया है हमारा 15 मई को। और इसकी शुरुआत जो करी गई थी, ये शुरुआत करी गई थी उन्नीस सौ चौरानवे में। उन्नीस सौ चौरानवे में पहली बार परिवार दिवस मनाया गया था। और अगर बात करी जाए इस बार 2022 में अब ये मनाया जा रहा है, तो 2022 की जो थीम है वो है परिवार और शहरीकरण। ये भी आपको ध्यान रखना है, इसकी थीम है परिवार और शहरीकरण। और ये हमारे जो संयुक्त परिवार से एकल परिवार कन्वर्ट हो रहे हैं उनके लिए अवेयरनेस फैलाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है 15 मई को। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 16 मई 2022 को रामगढ़ विषधारी अभयारण्य को देश का बावनवां टाइगर रिजर्व अधिसूचित किया गया है। यह किस राज्य में स्थित है? तो बावनवां टाइगर रिजर्व बना है और कौन सा बना है? रामगढ़ विषधारी अभयारण्य। अगर बात करी जाए ये है कहाँ पर, तो ये हमारा अगर देखा जाए दो हैं, एक तो है रणथंभौर और दूसरा अगर बात आती है तो दूसरा है मुकुंदरा। इन दोनों के बीच में एक हमारा स्थित है रामगढ़ विषधारी। तो ये दोनों जो है हमारे रणथंभौर और मुकुंदरा, ये है हमारे राजस्थान के, और राजस्थान में ही इन दोनों के मध्य एक है हमारा रामगढ़ विषधारी अभयारण्य, और इसे देश का बावनवां टाइगर रिजर्व बनाया गया है। यानी कि इसका सही आंसर हो गया हमारा राजस्थान। और राजस्थान में ये कहाँ पर है? तो ये राजस्थान में बूंदी में स्थित है। तो राजस्थान का एक जिला है बूंदी, वहां हमारा रामगढ़ विषधारी अभयारण्य स्थित है, जो कि देश का बावनवां टाइगर रिजर्व है। अगर हम बात करें देश का तिरपनवां कौन सा है, तो देश का तिरपनवां भी आपको याद रखना है, यह है गुरु घासीदास, गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व। और जो गुरु घासीदास टाइगर, टाइगर रिजर्व है ये है हमारा छत्तीसगढ़ राज्य में, ये भी आपको ध्यान रखना है।
और इस समय भारत का नवीनतम राष्ट्रीय उद्यान जो है वो असम का देहिंग पटकई बना है। ये नवीनतम हमारा राष्ट्रीय उद्यान बना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 16 मई 2022 को एलिजाबेथ बॉर्न किस देश की दूसरी महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो एलिजाबेथ बॉर्न ये बनी है दूसरी महिला प्रधानमंत्री और ये किस देश की बनी है? ये बनी है फ्रांस की। और फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं एमानुअल मैक्रो, उन्होंने ही इन्हें एलिजाबेथ बॉर्न को दूसरी महिला प्रधानमंत्री बनाया है। और ये जो संबंधित है ये हमारी लेबर पार्टी से संबंधित है। इनका जो संबंध है ये लेबर पार्टी की है, ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। और अगर बात चल रही है फ्रांस की, तो फ्रांस की राजधानी है पेरिस। और पेरिस में एक समझौता हुआ था ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड। तो समझौता कौन सा हुआ था आपका? C O P twenty one. C O P twenty one Paris समझौता के नाम से भी जाना जाता है। और इस समझौते में ग्लोबल वार्मिंग को कम करने की बात कही गई थी। और जो पेरिस है वो कहाँ पर है? वो फ्रांस में है, फ्रांस की राजधानी है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और अभी हाल ही में हमारा प्रोजेक्ट 75 जिसके अंतर्गत भारत छह पनडुब्बियों का निर्माण करेगा, ये भी हमारा भारत और फ्रांस का एक संयुक्त कार्यक्रम है। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। और फ्रांस में ही अगर देखा जाए तो हमारा 75वां कान महोत्सव हो रहा है, जिसमें भारत को सम्मानित देश के रूप में बुलाया गया है। और अगर बात करी जाए दीपिका पादुकोण की, तो जो कान महोत्सव है उसमें जूरी सदस्य बनी है दीपिका पादुकोण, ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, 17 मई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहला 5G test bed का शुभारंभ किया है। यह परियोजना किस संस्थान के नेतृत्व में विकसित की गई है? तो ये हमें ध्यान रखना है किस संस्थान के नेतृत्व में विकसित की गई है, ये की गई है मद्रास। अब ये जो परियोजना है, ये परियोजना क्या है? 5G test bed. तो ये परियोजना हमारी 220 करोड़ की परियोजना है जिसे आईआईटी मद्रास ने बनाया है। और इसका क्यों बनाया है? क्योंकि अभी तक अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ 4G की बात चलती है। 4G मतलब जनरेशन की बात होती है। तो जैसे पहले 2G चलता था, फिर 3G आया, फिर उसके बाद में 4G आया, और अब हम जो बात कर रहे हैं टेस्टिंग के लिए 5G, तो टेस्टिंग के लिए एक बेड की जरूरत पड़ती है, तो 5G test bed का शुभारंभ किसने कराया? हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और ये किस संस्थान के द्वारा की जा रही है? तो ये आईआईटी मद्रास ने 220 करोड़ रुपए की एक परियोजना चलाई है जिसमें 5G test bed बनाया जाएगा। और अगर बात आती है इसमें कौन सा मंत्रालय शामिल होगा, तो ट्राई मंत्रालय शामिल होगा। और ट्राई की अगर फुल फॉर्म देखी जाए तो telecom regulatory authority of India, इसके अध्यक्ष वर्तमान में है पीडी बघेला, ये भी आपको याद रखना है। और रुड़की में अभी हमने कुछ दिन पहले देखा था, तो आईआईटी रुड़की ने एक किसान पोर्टल लॉन्च किया था उत्तराखंड में।
तो ये भी हमें ध्यान रखना है। आगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2022 में जारी वैश्विक खाद्य नीति रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत में वर्ष 2030 में भूख से पीड़ित भारतीयों की संख्या कितने मिलियन हो जाने की आशंका है? अब यहाँ पर एक रिपोर्ट आई है IFPRI द्वारा। तो IFPRI द्वारा international food policy research institute के द्वारा एक रिपोर्ट आई है। रिपोर्ट क्या आई है, इन्होंने ये बताया है कि जैसे जैसे जलवायु परिवर्तन हो रहा है वैसे वैसे फूड सिस्टम पर इफेक्ट पड़ेगा, यानी फूड सिस्टम जो है उस पर काफी ज्यादा प्रभाव पड़ेगा, जिससे भारत में भारत में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, भारत में 23% भूखमरी बढ़ जाएगी। और अगर बात आती है खाद्य उत्पादन, तो खाद्य उत्पादन में भी कमी आ जाएगी और खाद्य उत्पादन में कितने परसेंट कमी आ जाएगी, 16% कमी आ जाएगी और भुखमरी जो है वो 23% बढ़ जाएगी। तो इसी वजह से यहाँ पर ये जो रिपोर्ट दी है, इसी रिपोर्ट में बताया है कि 2030 तक भारत में जब भुखमरी बढ़ेगी तो भूख से पीड़ित कितने भारतीयों की संख्या हो जाएगी, तो ये है हमारा 73.9 मिलियन लोग। तो अगर बात आती है ये हमारे भूखमरी से पीड़ित लोग होंगे। और ये रिपोर्ट किसने जारी करी है, IFPRI ने। और यहीं अगर बात करी जाए इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी 1975 में, ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, विशेष आहरण अधिकार SDR के संदर्भ में कौन सा सही नहीं है? तो SDR की अगर बात करी जाती है तो SDR को हम बोलते हैं स्पेशल ड्राइंग राइट्स। तो SDR यानी विशेष आहरण अधिकार, स्पेशल ड्राइंग राइट्स। ये जो मुद्रा है ये हमारा IMF के द्वारा है, IMF की ये मुद्रा है और इसमें हमारी पांच मुद्राओं को शामिल किया गया है। और पांच मुद्राएं कौन-कौन सी हैं, तो इसमें पांच मुद्राएं हमारी डॉलर, डॉलर हमारी अमेरिका की है। अगर देखा जाए पाउंड, पाउंड हमारी यूके की है। अगर बात आती है येन, तो येन हमारी जापान की है। इसके आगे है युआन, युआन हमारी चीन की है। और इसके अलावा यूरो, तो यूरो है जो यूरोपियन यूनियन की। तो ये हमारी पांच मुद्राएं इसमें शामिल हैं। तो SDR में अगर बात आती है, अभी हमारा देखा गया है तो हाल ही में SDR basket में डॉलर और युआन के भारांकों को बढ़ाया गया है। तो ये बात सही है, डॉलर यानी अमेरिका का और युआन यानी जो चीन की मुद्रा है उसकी जो वैल्यू है उसे बढ़ा दिया गया है। SDR IMF की मुद्रा है, ये भी बात सही है, SDR हमारी IMF की मुद्रा है। नेक्स्ट, SDR basket में कुल पांच मुद्राएं शामिल हैं, ये बात भी सही है। डॉलर, पाउंड, येन, युआन और यूरो हमारी पांच मुद्राएं शामिल हैं। वर्तमान में भारत के पास SDR कोटा 2.75 है, ये बात गलत है। वर्तमान में जो भारत के पास कोटा है, भारत के पास में इसका कोटा है 2.6%।
तो यहाँ हमारा 2.6 परसेंट होगा, यानी कि यहाँ 2.7 दिया है जो कि गलत है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही नहीं है? ऑप्शन डी सही नहीं है। तो ये बात हमें ध्यान रखनी है। और अगर हम बात करें एसडीआर में सबसे नवीनतम मुद्रा कौन सी शामिल की गई है, तो ये चीन की मुद्रा हमारी युआन, तो चीन की मुद्रा युआन शामिल करी गई है, ये सबसे नवीनतम मुद्रा है। और कुल मिलाकर इस समय अगर देखा जाए कितनी मुद्राएं हैं, तो इस समय पांच मुद्राएं हैं। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, मई 2022 में महिलाओं की बैडमिंटन प्रतियोगिता उबेर कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो यहाँ पर बात आती है बैडमिंटन की। बैडमिंटन की अभी एक प्रतियोगिता हुई थी, एक तो हुआ था थॉमस कप और अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं उबेर कप। तो उबेर कप और थॉमस कप दोनों ही बैडमिंटन से संबंधित हैं। जो थॉमस कप है वो मेल के लिए है और जो उबेर कप है वो फीमेल्स के लिए है। तो मेल अभी जीता था हमारे भारत ने, और किसको हराकर? इंडोनेशिया को हराकर। और इंडोनेशिया चौदह बार का चैंपियन था जिसे भारत ने इस बार हरा दिया और थॉमस कप अपने नाम कर लिया। तो भारत ने भी एक विश्व रिकॉर्ड बनाया, चौदह बार के चैंपियन को उसने हराया है। और अगर बात आती है उबेर कप, उबेर कप जो महिलाओं का है, तो महिलाओं का जो उबेर कप है वो किसने जीता है? वो जीता है दक्षिण कोरिया ने। और किसको हराकर जीता है? तो ये चीन को हराकर जीता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और अगर बात आ रही है दक्षिण कोरिया की, तो एक तरफ है हमारा दक्षिण कोरिया यानी कि साउथ कोरिया और एक तरफ है हमारा नॉर्थ कोरिया। तो इनके बीच में एक लाइन जाती है, उस लाइन का नाम है अड़तीस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, अड़तीस डिग्री उत्तरी अक्षांश या फिर इसको बोलते हैं अड़तीस डिग्री पैरेलल लाइन। तो ये हमारा उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के मध्य स्थित है। और अभी हाल ही में दक्षिण कोरिया जो है ये पहला एशियाई देश है जो नाटो के साइबर क्राइम संगठन में भी शामिल हुआ है। और दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में फिनलैंड और किस देश ने उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी कि NATO, North Atlantic Treaty Organization में शामिल होने के लिए रुचि दिखाई है? तो यहाँ पर फिनलैंड ने तो दिखाई ही दिखाई है और साथ ही साथ किसने दिखाई है? ये स्वीडन ने दिखाई है। तो अब नाटो में यहाँ पर दिक्कत किसकी है? दिक्कत है रूस की, और रूस की सीमा पर ही यहाँ पर हमारा क्या स्थित है? फिनलैंड स्थित है। यहीं अगर देखा जाए तो यहाँ पर बाल्टिक देश है और बाल्टिक देश में जो हमारे आते हैं वो एस्टोनिया, लिथुआनिया और लताविया, तीन हमारे बाल्टिक देश हैं। इसके अलावा अगर बात करी जाए तो यहीं पर हमारा बेलारूस और यहीं हमारा यूक्रेन भी देखने को मिलता है। तो फिनलैंड और हमारा स्वीडन जो है वो दोनों हमारे, उन्होंने अपनी रुचि दिखाई है नाटो में शामिल होने के लिए, जिस पर रूस ने धमकी दी है कि अगर वो ऐसा करते हैं तो रूस हो सकता है परमाणु हमला भी करे। तो इस वजह से ये बात जो है अभी अहम मुद्दा चल रहा है, क्योंकि रूस और यूक्रेन की लड़ाई चल रही है और लड़ाई को देखते हुए फिनलैंड और हमारे स्वीडन ने नाटो में रुचि दिखाई है शामिल होने के लिए। और अगर बात आती है फिनलैंड की, फिनलैंड क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि फिनलैंड जो है हमारा खुशहाली इंडेक्स में शीर्ष पर रहता है और फिनलैंड को ही बोला जाता है हजारों झीलों का देश, तो ये भी आपको याद रखना है।
और अगर देखा जाए नाटो, तो नाटो में नाटो की स्थापना कब हुई है? नाटो की स्थापना अगर देखा जाए कब हुई है, तो ये हुई है उन्नीस सौ उनचास में। और इसमें इस समय कितने सदस्य हैं? तीस सदस्य। और इसका जो मुख्यालय है वो है बेल्जियम में, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में जारी फोर्ब्स की ग्लोबल 2000 सूची में कौन सी भारतीय कंपनी शीर्ष स्थान पर है? तो भारत की कौन सी कंपनी शीर्ष स्थान पर है, ये आपको ध्यान रखना है। इस समय रिलायंस। तो रिलायंस अगर देखा जाए भारत में पहले नंबर पे रिलायंस है और दूसरे नंबर पे है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और अगर बात आती है विश्व में रिलायंस कौन से नंबर पे है, तो विश्व में ये रिलायंस जो है ये है तिरपनवें नंबर पर, ये भी ध्यान रखना है। और भारत में है पहले नंबर पर। और विश्व में पहले नंबर पे है बर्कशायर हैथवे कंपनी। तो विश्व में पहले नंबर पे है बर्कशायर हैथवे कंपनी, और जबकि रिलायंस इंडस्ट्री विश्व में हमारी तिरपनवें नंबर पे है और भारत की ये शीर्ष कंपनी है, यानी भारत में पहले स्थान पर कौन सी कंपनी आती है? रिलायंस इंडस्ट्री, और दूसरे स्थान पर आती है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन, ज्ञानवापी मस्जिद किस राज्य में स्थित है? तो जो ज्ञानवापी मस्जिद है ये हमारे उत्तर प्रदेश के वाराणसी में स्थित है। और ये मस्जिद जो है अभी विवादित हुई है, क्योंकि विवादित इस कारण हुई है क्योंकि यहाँ पर एक शिवलिंग पाया गया था जिस कारण ये विवादित हो गई। और ये जो मुद्दा था ये हमारा उन्नीस सौ इक्यानवे से मुद्दा चला आ रहा है, लेकिन अभी तक इसका कोई फैसला नहीं हुआ है। लेकिन अभी हाल ही में अगर देखा जाए ये मुद्दा काफी ज्यादा मीडिया में उछाल में रहा है। तो ज्ञानवापी मस्जिद आपको याद रखनी है, ये कहाँ पर है? ये उत्तर प्रदेश के वाराणसी में स्थित है। तो ये हमारे आज के इंपॉर्टेंट करंट के क्वेश्चंस। और हमारी लास्ट वीडियो का सवाल है, भारतीय सेना ने पूर्वोत्तर भारत के आर्थिक रूप से कमजोर और वंचित क्षेत्रों के बच्चों के लिए किस राज्य में आवासीय कोचिंग सेंटर शुरू किया? तो इसका आंसर था मणिपुर। हमारा आज का सवाल है, हाल ही में ग्रामीण जनजातीय तकनीकी प्रशिक्षण परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और आप हमारे telegram ग्रुप, facebook page और इंस्टाग्राम और Whatsapp Group को यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। और आज की हमारी वीडियो की PDF File को आप हमारे telegram ग्रुप या Whatsapp Group से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you guys.